एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में जो स्टूडेंट AMU Jamia के लिए एंट्रेंस एग्जाम इस बार देने वाले हैं, आज हम इस वीडियो लेक्चर में एंशिएंट हिस्ट्री को डिटेल में डिस्कस करेंगे, बिल्कुल ही बेसिक से और बिल्कुल ही स्टार्टिंग से। अच्छा, इसमें ये भी है कि इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं टोटली एंट्रेंस ओरिएंटेड होगा और वही चीज़ें पढ़ाई जाएंगी जो होपफुली आपके चांसेस होंगे एंट्रेंस में आने का। इसके अलावा कई चीज़ें आपको गाइड भी किया जाएगा, लेकिन फिलहाल जो एंट्रेंस ओरिएंटेड आपके जो सवाल है उस हिसाब से आपको पढ़ाया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। पहली बात तो यह कि हमने ऑलरेडी मिडिवल हिस्ट्री जो स्टार्ट किया था उसमें मैंने एक बात बताया था कि बेसिकली हिस्ट्री जो है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड है। मतलब इंडिया का जो हिस्ट्री पढ़ते हैं वो तीन पार्ट में पढ़ते हैं, एक एंशिएंट, दूसरा मिडिवल और तीसरा मॉडर्न। लेकिन अब एक सवाल हो सकता है कि ये तीन हम क्यों पढ़ते हैं, हम पांच क्यों नहीं पढ़ते हैं? तो उसका जवाब ये है कि एक ब्रिटिशर्स रहे हैं जिनका नाम था जेम्स मिल्स, वो फिलोसफर रहे हैं और उन्होंने ही जो है इंडिया का हिस्ट्री तीन पार्ट में डिवाइड किया था। उन्होंने असल में एक बुक लिखा था जिसका नाम था the history of British India के नाम से, the history of British India के नाम से उनका एक बुक है। उसमें उन्होंने इंडिया की हिस्ट्री तीन पार्ट में डिवाइड किया, एंशिएंट, मिडिवल, मॉडर्न, यानी तीन पार्ट में बताया। अच्छा, वो तीन पार्ट में क्या तो उसने कहा था, एंशिएंट हिस्ट्री को उन्होंने कहा था कि भाई यहाँ पे जो रूलर है वो हिंदू रूलर है, इसलिए उसको एंशिएंट नाम दिया। और मेडिवल में उन्होंने जो है ज़्यादा ज़्यादातर जो रूलर थे वो मुस्लिम थे, इसलिए उनको मेडिवल रखा गया, यानी मेडिवल पीरियड में मुस्लिम रूलर को कंसिडर किया उसने। और मॉडर्न में जो है ब्रिटिशर्स को कंसिडर किया। मतलब यह है कि तीन टाइम पीरियड में पहला टाइम पीरियड उसने इसलिए रखा क्योंकि उस टाइम ज़्यादातर लोग हिंदू लोग रूल कर रहे थे इंडिया में। मेडिवल क्यों रखा, मेडिवल का नाम दिया, मेडिवल में, में मुस्लिम लोग रूल किए इंडिया में और मॉडर्न ब्रिटिशर्स रूल किए। इस हिसाब से उन्होंने तीन पार्ट में डिवाइड किया। अब वो चाहते तो पाँच में भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने तीन कन्वीनियंट समझा, इसलिए हिस्ट्री को उन्होंने तीन पार्ट में डिवाइड किया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली बात तो यह है कि आपका जो हिस्ट्री है एंशिएंट हिस्ट्री, हालांकि अब जैसे मेडिवल पढ़े तो उसमें मैंने बोला कि देखो दिल्ली सल्तनत और मुगल जो है ये आपका टोटली मेडिवल का पार्ट हो जाता है। पर वही अगर एंशिएंट के अंदर आ जाते हैं तो एंशिएंट का जो हिस्ट्री है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड है, प्री, प्रोटो और हिस्टोरिक पीरियड। प्री में जो है जो भी एविडेंसेस मिले सिर्फ फॉसिल फ्यूल ही है, मतलब प्री का जो एविडेंसेस है मोस्टली वो फॉसिल फ्यूल है। और प्रोटो में कुछ एविडेंसेस मुझे दिखे हैं, जैसे स्क्रिप्ट वगैरह स्क्रिप्ट वगैरह हो गया, कॉइन्स हो गए, और भी कई चीज़ें मिले जिससे मुझे पता चलता है कि वो प्रोटो हिस्टोरिक का पार्ट है। तो एंशिएंट हिस्ट्री में तीन पार्ट, पहला प्री, दूसरा प्रोटो और तीसरा हिस्टोरिक पीरियड, और वो कंप्लीट एंशिएंट हिस्ट्री को बताता है। तो प्री हिस्टोरिक पीरियड में जो हम बात करें तो उसमें हम लोग टाइमलाइन के हिसाब से देखें तो प्री हिस्टोरिक पीरियड में पैलेोलिथिक, मेसोलिथिक और नियोलिथिक एज को पढ़ते हैं। अच्छा, पैलेोलिथिक को हम स्टोन एज भी बोलते हैं, यानी पैलेोलिथिक का जो है हम स्टोन एज भी बोलते हैं क्योंकि उस टाइम बेसिकली स्टोन का डिस्कवर हो चुका था और उस टाइम लोग स्टोन को यूज़ करते थे। इंपॉर्टेंट ये है कि पैलेोलिथिक के अंदर हम बात करें, देखिए आपका यूजुअली सवाल किस टाइप का बनता है। एक तो आपसे सवाल पूछा जाता है कि स्टोन एज किस पीरियड को कहा जाता है, तो पैलेोलिथिक ऑप्शन मेरा वो मार दीजिएगा। दूसरा है कि पैलेोलिथिक में क्या कुछ हुआ था। जैसे पहला ही कि पैलेोलिथिक टाइम में ऐसा हुआ था कि लोग जो है मतलब उस टाइम ऐसे देखा कि फायर का डिस्कवरी हो चुका था। दूसरा ये कि उस टाइम लोग कई सारे डिवाइसेस यूज़ करते थे कट करने के लिए, मारने के लिए, उस टाइप से किल करने के लिए। तो क्लीवर्स हो गया, स्क्रैपर हो गया, हैंड स्केप, हैंड एसेस हो गया, ये यूज़ करते थे।
इन सब ये जो सारे एविडेंसेस है वो नर्मदा रिवर पे दिख, वहाँ पे मिला है, यानी जब एग्जीबिशन हुआ था वहाँ पे तो पता, खुदाई हुआ था तो पता चला था कि ये सारे डिवाइसेस उस टाइम के लोग यूज़ करते थे। पहला, उस टाइम के लोग हंटर थे। अब एक लॉजिकल सी बात है कि अगर किसी के इंसान के पास कोई चीज़ पढ़ा लिखा नहीं हो और अगर वो कट पीट करना जानता हो या मारना जानता हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? आप अपने हिसाब से कोई ना कोई एक लोकल लैंग्वेज आप उसको कहते ही होंगे। तो अगर जिस इंसान के पास कट करने वाला ये सारी चीज़ हो गए तो वो कहीं ना कहीं उस टाइम के हिसाब से बेसिक ज़रूरत तो खाने पीने ही था ना, तो वो वहाँ पर उस टाइम के लोग हंटर थे। मतलब पैलेोलिथिक में पेज एज में ऐसा देखा गया कि हैंड हैंड एसेस था, क्लेवरस था, स्क्रैपर था, ये सभी लोग जो थे वो हंटर थे। क्यों? क्योंकि ये ऐसे ऐसे डिवाइस यूज़ कर रहे थे उस टाइम, अलग अलग टाइप का, चाहे वो किल करने के लिए, मारने के लिए, खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए। दूसरा यहाँ पे एक ये चीज़ भी दिखता है कि केव पेंटिंग का साइट, केव पेंटिंग का सोर्सेज दिखते हैं भीमबेटका, जो कि मध्य प्रदेश में वहाँ मुझे दिखता है। तो पैलेोलिथिक के हिसाब से या आप कहें कि एंट्रेंस में क्या पूछा जाएगा तो आपका ये इसमें इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का सवाल पूछा जाएगा। इस टाइम के लोग हंटर थे, ये इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं दूसरा टाइमलाइन जिसका नाम है मेसोलिथिक पीरियड, जो कि ये टाइमलाइन है। ये टाइमलाइन एक्सपेक्टेड है, एक्यूरेट नहीं है, कहीं पे आगे पीछे भी आप देख सकते हैं। तो इसमें अगर हम बात करें, इसमें क्या हुआ था, मेसोलिथिक को माइक्रोलिथिक के नाम से भी जानते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो जो डिवाइसेस थे, जो स्क्रैपर या और भी चीज़ आप देखते हैं, उस टाइम के जो लोग डिवाइस यूज़ कर रहे थे जो भी, उसके साइज छोटा हो गया था, मतलब साइज उन्होंने छोटा करके यूज़ करना शुरू कर दिया, इसलिए माइक्रोलिथिक कहा जाता है पहला। दूसरा, इस टाइम के लोग डोमेस्टिफिकेशन स्टार्ट किया था, मतलब घर में रहना स्टार्ट कर दिया था, और इसका एविडेंसेस जो है मध्य प्रदेश में भी और राजस्थान में भी मिलता है। इसके अलावा ह्यूमन स्केलेटल मिलता है हमें उत्तर प्रदेश में। अच्छा, उत्तर, अब ये कैसे, थोड़ा लॉजिकल बात ये कहना चाह रहे हैं, सपोज आप मान लीजिए आप किसी घर में रहते हैं तो हो सकता है, मतलब अगर आप हिस्टोरिकल पीरियड से देखा जाए, एंशिएंट हिस्ट्री के हिसाब से देखा जाए तो हो सकता है उस टाइम लोग घर में रहते होंगे और बाई डिफ़ॉल्ट घर में उसका डेथ हो गया होगा, तो घर में डेथ डेथ हो गया होगा तो उसका जो ह्यूमन स्केलेटल यानी ह्यूमन का जो बॉडी होता है, यानी कि हड्डी जो होता है वो तो रहेगा ना। तो कहीं ना कहीं अगर वो कोई घर में रह रहा है तो उस घर में रहने का हो सकता है उसका ह्यूमन डेथ होगा तो वहाँ अवेलेबल होगा, इस वजह से वहाँ कहीं ना कहीं एक ह्यूमन स्केलेटल भी दिखता है। मतलब एक लॉजिकल बात सोचिए, आप अगर कहीं पे रह रहे हैं, हो सकता है आपका डेथ हो गया तो आपका बॉडी का कंकाल तो रहेगा ना। तो ये डोमेस्टिफिकेशन से आप आइडिया ले सकते हैं, हाँ भाई अगर घर में रहा तो हो सकता है मौत हो गया होगा, इस वजह से उसका स्केलेटल भी दिख रहा है। तो हमें मेसो मेसोलिथिक में तीन चीज़ें समझ में आया, एक तो साइज छोटा हुआ, दूसरा घर में रहने लगे लोग, उसका एविडेंसेस मध्य प्रदेश और राजस्थान में दिखा, ह्यूमन स्केलेटल भी दिखा प्रतापगढ़ और यूपी में ही प्रतापगढ़ है वहाँ दिखा, ये मेसोलिथिक हो गया। अब आते हैं थर्ड वन न्यूलिथिक टाइमलाइन में। इसका जो टाइमलाइन है फोर थाउजेंड बी सी से ट्वेंटी फाइव बी सी। इसमें हमें क्या क्या दिख रहा है, अब एक बात बताइए, देखिए इस टाइम जो है लोग एग्रीकल्चर खेती बाड़ी करना शुरू कर दिया। अब अगर कोई एग्रीकल्चर करेगा तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड कुछ उगाएगा भी तो, जैसे उस टाइम वेट, कॉटन और बार्ले उगाना शुरू कर दिया था। इसके अलावा हार्वेस्टिंग, जैसे एग्रीकल्चर मतलब हार्वेस्टिंग, रिच हार्वेस्टिंग का सोर्सेज दिखा गया यूपी के कल काली ढाबा इलाहाबाद में। इसके अलावा ग्रेवयार्ड देखा गया डॉग के।
और ये देखा गया बुर्जहोम जम्मू कश्मीर में। अब यहाँ पे क्या लॉजिकल बात ये समझिए, देखिए एक बात सोचिए थोड़ा, अगर आप किसी घर में रह रहे हैं, सॉरी किसी जगह पे रह रहे हैं, तो आप अपना खाने पीने का जुगाड़ कीजिएगा ना। तो जुगाड़ में इन्होंने क्या किया, एग्रीकल्चर स्टार्ट कर दिया, और उसका साइट कहाँ मिला? जब एग्रीकल्चर स्टार्ट किया तो एग्रीकल्चर में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें दिखा, वेट, कॉटन, बार्ले, ये सारे दिखा। अच्छा, जब यही हो तो हार्वेस्टिंग भी होगा, मतलब खेती बाड़ी होगा, तो खेती बाड़ी का साइट यूपी में दिखा गया। ऐसा हो सकता है, आप सोचिए, लॉजिकल सोचिएगा, ऐसा हो सकता है कि आपके प्रोटेक्शन के लिए यूजुअली आज भी गांव में जो है डॉग दिखते ही हैं, तो प्रोटेक्शन के लिए आपका डॉग हो गई होगा। तो हो पहले क्या था कि जब लोग मरते थे तो बगल में डॉग भी प्रोटेक्शन के तौर पे या घर के पास में रहते थे, तो उनका भी डेथ हो गया होगा, यानी वो भी डॉग भी मर गया होगा, तो डॉग का भी जो है बोन्स दिखे हैं इंसानों के साथ, ठीक है। तो ये आपका, ये मैंने आपको न्यूलिथिक पीरियड बता दिया। न्यूलिथिक में तीन बातें हैं, पहला एग्रीकल्चर दिख रहा है, हार्वेस्टिंग दिख रहा है और ग्रेवयार्ड विद बोन डॉग दिख रहा है। हालांकि उस टाइम जो है लोग कब्र में खोद करके डिग करते थे जब किसी का डेथ, क्योंकि ग्रेवयार्ड से तो यही समझ में आता है ना। अब आते हैं, अच्छा ये जो टाइमलाइन था प्री हिस्टोरिक का था, अब आते हैं प्रोटो हिस्टोरिक का। प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन के लिए या कैलकोलिथिक, क्योंकि चार टाइमलाइन है ना, पैलोलिथिक, मेसोलिथिक, न्यूलिथिक, कैलकोलिथिक, तो ये जो टाइमलाइन है वो कैलकोलिथिक एज का टाइम है। अब कैलकोलिथिक एज में ही हम इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ रहे हैं और इसका जो टाइमलाइन है पच्चीस सौ बीसी से सत्रह सौ पचास बीसी है। इंडस, इंडस वैली सिविलाइजेशन को हड़प्पन सिविलाइजेशन भी कहते हैं, ठीक। नेक्स्ट पे आते हैं, हड़प्पन सिविलाइजेशन में देखा गया कि सबसे पहले जो है हड़प्पा का डिस्कवरी हुआ, देन मोहनजोदारो का हुआ, और ये दोनों साइड इंडस वैली में है। अब आते हैं थोड़ा सा कि हड़प्पन सिविलाइजेशन कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। नॉर्थ में जम्मू कश्मीर के पार्ट चेनाब रिवर से, साउथ में गोदावरी रिवर दाइमाबाद तक फैला हुआ था, और इधर जो है आपका कह सकते हैं सुक्तेंदुर, ये जो है आपका ईरान के बॉर्डर पे है, यानी कि अफगानिस्तान ईरान के बॉर्डर पे है, और इधर उत्तर प्रदेश का आलमगीरपुर, ये इतने एरिया तक फैला हुआ था। अगर आप इसके एरिया देखेंगे तो बिल्कुल ऐसा लगेगा कि ये ट्रायंगल शेप में है, ट्रायंगल शेप में है। मतलब ये कि हड़प्पन सिविलाइजेशन का अगर आप साइड देखेंगे या इन, सॉरी इंडस वैली सिविलाइजेशन का साइड देखेंगे तो ऐसा फील होगा कि ये ट्रायंगल शेप में फैला हुआ था, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक, तो नॉर्थ में जम्मू कश्मीर से दाइमाबाद तक, यानी कि महाराष्ट्र वाला रीजन तक कह लीजिए या मध्य प्रदेश कह लीजिए, और इधर आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश से लेकर के आप चले जाइए अफगानिस्तान के बॉर्डर पे। अब आते हैं थोड़ा सा यहाँ पे कुछ, पहली बात ये कि अच्छा फीचर क्या था इंडस वैली सिविलाइजेशन की, बात ये थी कि ये अर्बन सिविलाइजेशन मतलब शहरी शहरी सभ्यता था। दूसरा ट्रायंगुलर इन शेप था, मतलब जो जो उसका शेप था इंडस इंडस वैली सिविलाइजेशन जो फैला हुआ था वो ट्रायंगुलर शेप था। ये कुछ सेलेक्टिव बात बता रहे हैं। इसका बेस्ट फीचर ये था कि सिटी प्लानिंग और ड्रेनेज सिस्टम जो था वो काफ़ी अच्छा था इसका। मतलब पहले क्या होता था, पहले ड्रेनेज सिस्टम को बनाया जाता, फिर बाद में घर बनते थे, और घर में भी घर भी ऐसा तैयार होता था कि बोलते ना कि रोड जो है बिल्कुल क्लियर कट होता था, अगर एक तरफ से हवा चले तो दूसरे तरफ से पार हो जाए, ये नहीं कि हवा रुक जाए। इस इसलिए इसका सिटी प्लानिंग और ड्रेन ड्रेनेज सिस्टम दोनों काफ़ी बढ़िया था। इसके अलावा ये है कि इस टाइम के लोग जो है ब्रोंज बनाना स्टार्ट कर दिया था, इसीलिए इंडस वैली सिविलाइजेशन को ब्रोंज, ब्रोंज एज सिविलाइजेशन भी कहते हैं। अब आते हैं कुछ साइट्स के बारे में। अच्छा, ये देखिए, ये अलग बात है कि हड़प्पन सिविलाइजेशन और इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है, अगर आप टाइमलाइन देखें तो कितने का है, वही पच्चीस सौ इस ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के आसपास का है। लेकिन ये सारी कहानी कब पढ़ी गई, कब जानकारी में आया, तो ये नाइनटीन हंड्रेड के आसपास में आया। कब? जब सबसे पहले जो एग्जीबिशन ब्रिटिशर्स के टाइम में स्टार्ट हुआ था, तो हड़प्पन का डिस्कवरी नाइनटीन ट्वेंटी वन में हुआ था, रावी रिवर के किनारे है, और ये दयाराम साहनी ने किया था। मोहनजोदारो का जो डिस्कवरी, ये दोनों पाकिस्तान में ही है, इसका इंडस इंडस रिवर के पास में आर डी बनर्जी ने किया था। इसके अलावा कई ऐसे साइट है जो आप देख सकते हैं, जैसे अगर बात करें तो लोथल हो गया गुजरात में, कालीबंगा राजस्थान में हो गया, आलमगीरपुर, बानावली किनके द्वारा डिस्कवर किया गया। अच्छा, इससे आपसे सवाल एक आध सवाल पूछे जाएंगे, वो ये पूछा जाएगा कि भाई लोथल जो है वो कहाँ है, आ, आ, मतलब साइट पूछा जाएगा राजस्थान में कहाँ है, या कालीबंगा कहाँ है, आलमगीरपुर साइट जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन कहाँ है। ये सारे इंडस वैली सिविलाइजेशन के अलग अलग साइट्स हैं। और जैसे आप लॉजिकल सोचिएगा, मैंने फिर से बोला कि नॉर्थ में मतलब जे एन के से लेकर के इधर जो है मध्य प्रदेश में है, तो आप अगर देखेंगे तो यूपी, हरियाणा, राजस्थान ये सब तो इसी वाले रीजन में आएंगे ना, तो अहमदाबाद हो गया, ये सब तो मध्य प्रदेश से ऊपर सोच देखेंगे तो ये पूरा आपके उत्तर प्रदेश वाला रीजन हो जाता है, आ जाता है इसमें। तो ये सारे साइट जो है इंडस विलेज वैली सिविलाइजेशन में दिखे हैं। ये हो गया आपके साइट्स। साइट्स अब पूछा ही जाता है, जैसे राखी गढ़ी साइट्स कहाँ हैं, धौलावीरा गुजरात में, एक तो ये हो गया। सबसे ज़्यादा अगर साइट्स कहीं मिला है इंडस इंडस वैली सिविलाइजेशन का तो वो आपके गुजरात में मिले हैं। कुछ बेसिक चीज़ है, इन्फॉर्मेशन है, जैसे कुछ कुछ बेसिक, बाकी तो डिटेल में जाना मुझे सही लगता है। जैसे हड़प्पन सिविलाइजेशन की फीचर्स ये था कि ट्वेल्व रूम ग्रेवयार्ड इसमें देखा गया। दूसरा ये कि उस टाइम के लोग जो है वेट और बार्ले यूज़, मतलब वेट मेन क्रॉप उस टाइम देखा गया। इसके अलावा यह है कि सील देखा गया है बुल का, और ये मेरे ख्याल से दो तीन इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बाकी ज़्यादा इसमें मुझे नहीं लगता है। वही अगर मोहनजोदारो के अंदर अगर हम बात करें तो कुछ कई चीज़ें दिखा गया है, जैसे कि ये कि यहाँ पे ग्रेट अगर लगे ग्रेट ग्रेट तो ग्रेट ग्रेवयार्ड, ग्रेट बाथ, ये सारी चीज़ें मोहनजोदारो में मिला है। इसके अलावा यहाँ पे स्टैचूज भी लॉर्ड शिवा का, लॉर्ड शिवा का मतलब स्टैचूज दिखे हैं, स्वास्तिक का सिंबल दिखा है, डांसिंग गर्ल्स का दिखा है। सवाल आपसे पूछ सकता है कि स्टैचू ऑफ डांसिंग गर्ल कहाँ दिखा गया इसका साइट, तो ये मोहनजोदारो में दिखा गया है, ठीक है। ये कुछ बेसिक था। ऐसे ही चानूदारो में भी देख सकते हैं। चानूदारो एक रूरल प्लेस था, यानी रूरल प्लेस भी देखा गया है। ये कुछ बेसिक है, बाकी लोथल में देख सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक जो था आप खुद से, क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट है नहीं कि मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूँ। हाँ, अब आते हैं आगे। अब फाइनली जो है, अब इसके बाद हम दूसरे सिविलाइजेशन की ओर बढ़ते हैं जिसका नाम है वैदिक सिविलाइजेशन। अच्छा, उससे पहले मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं कि पहली बात आप ये जान जाइए कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो एक्सपेक्टेड जो टाइमलाइन है वो आप देख लीजिए 2500 से 1715 बीसी है। इसके बाद 1715 से 1500 तक एक ट्रांजिशन पीरियड चला है। इसलिए कभी भी हम अगर हम पढ़ते हैं इसके बाद का जो टाइमलाइन बेसिकली पढ़ते हैं वो हम पढ़ते हैं आपके आपका, अ, अ, मोहन नहीं, इससे पहले और भी एक टाइम लेना है, एक सेकेंड। सीधा हम लोग वैदिक सिविलाइजेशन पढ़ते हैं। वैदिक सिविलाइजेशन में जो है, अ, जो टाइमलाइन है फिफ्टीन हंड्रेड बीसी से सिक्स हंड्रेड बीसी के बीच में पढ़ते हैं। इसमें भी वैदिक सिविलाइजेशन में एक अर्ली है और एक लेटर वैदिक है, तो उसमें भी दो पीरियड पढ़ते हैं। अब वैदिक सिविलाइजेशन जो यूजुअली सवाल बनते हैं, जैसे पहला तो ये है कि इसमें दो टाइमलाइन को दो तरीके से डिवाइड किया गया है। फिफ्टीन हंड्रेड बीसी से थाउजेंड बीसी के बीच में ऋग्वैदिक टाइमलाइन है, थाउजेंड बीसी से सिक्स हंड्रेड बीसी पोस्ट वैदिक पीरियड है, ये हो गया। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अलग-अलग लोगों का अलग-अलग मानना है। जो वैदिक सिविलाइजेशन में जो लोग आए थे, ऐसा माना जाता है, मैक्स म्यूलर ये कहते हैं कि जो वैदिक लोग जो थे यानी आर्यन लोग जो थे वो सेंट्रल एशिया से आए हैं। वही बाल गंगाधर तिलक कहते हैं कि आर्कटिक से आए हैं, और स्वामी दयानंद सरस्वती कहते हैं कि तिब्बत से, ये लोग तिब्बत से आए थे। ये मतलब जो आर्यन लोग जो इंडिया में आए थे उनका अलग-अलग, अलग-अलग लोगों का अलग-अलग कहना है कि भाई कुछ लोग कह रहे हैं कि सेंट्रल एशिया से, कुछ लोग आर्कटिक से बोले और कुछ लोग कहें कि भाई तिब्बत से आए हैं। अब इनके मैं देखता हूँ कि ये आर्यन लोग कहाँ तक फैले इंडिया में, कश्मीर से राजस्थान तक और अफगानिस्तान से लेके वेस्ट गंगा तक यानी उत्तर प्रदेश बिहार तक जो है ये फैले हुए थे, इनका सोर्सेज दिखा गया है। अब आते हैं नेक्स्ट पर। थोड़ा सा आप डिफ्रेंशिएट यहाँ पे कर सकते हैं कि अगर आप इंडस वैली सिविलाइजेशन में देखेंगे तो उस टाइम लोग अर्बन, अर्बन चीज़ों पे फोकस कर रहा था, अर्बनाइजेशन सीन देखा गया। लेकिन वही अगर वैदिक सिविलाइजेशन में देखा जाए तो इस टाइम जो लोग थे एग्रीकल्चर हो गया, यानी रूरल, ये एक तरह का रूरल सिविलाइजेशन कह सकते हैं। यहाँ पे एग्रीकल्चर हो गया, एनिमल हस्बेंड्री हो गया, इस टाइप की चीज़ें देखा गया। इसके अलावा फादर डोमिनेटिंग चीज़ें देखा गया, यहाँ पे रूलिंग का प्रोसीजर देखा गया, फादर डोमिनेटिंग चीज़ें देखा गया, ये सारी चीज़ हुआ है। हाँ, अब मैं बताता हूँ कि उस टाइम यानी कि वैदिक सिविलाइजेशन में कुछ बुक्स हैं जिनके बारे में जानें, जैसे ऋग्वैदिक, इनका टाइमलाइन जो है ऋग्वैदिक पीरियड के ये सॉरी ऋग्वेद, आपको तो मालूम है कि चार बुक हैं, एक ऋग्वेद हो गया, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो ऋग्वेद का जो टाइमलाइन है वो देख सकते हैं। इसमें जो है बेसिक चीज़ें यही है कि पहला ये कि जो आप गायत्री मंत्र पढ़ते हैं वो ऋग्वेदा का ही पार्ट है। इसके अलावा और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं इसमें, जो पूछता है वही, हालांकि इसमें पूछेगा तो है नहीं। इसमें और भी चीज़ें हैं। सामवेदा जो है सॉन्ग से रिलेटेड है, इंडियन क्लासिकल जो आप नोट्स जो कॉन्सेप्ट देखते हैं वो सामवेदा से आया है। यजुर्वेद यज्ञ से रिलेटेड है, जितने भी यज्ञ वगैरह चीज़ें देखते हैं वो यजुर्वेद से हैं। और अथर्ववेद से बात करें तो ब्लैक मैजिक हो गया, ट्रीट हाइपोनिटिज्म हो गया, ट्रीटमेंट ऑफ इविल सॉल हो गया, इन सबसे रिलेटेड सॉल्यूशन के लिए जो है अथर्ववेद से मुझे कॉन्सेप्ट मिलता है। मतलब ब्लैक मैजिक से रिलेटेड अगर मान लीजिए किसी को जादू पकड़ लिया तो अथर्ववेद से उसमें इलाज मिलता है उसका। बाकी ये कि ये आपको मतलब अगर हम बात करें वैदिक पीरियड में तो दो तीन बातें ही था, हालांकि वैदिक पीरियड से ज़्यादा सवाल पूछता नहीं है, बट स्टिल अगर किसी के पास लूसेंट का जो बुक है ना, वो पतली सी जो चालीस रुपये का आता है, उसमें थोड़ा देख लीजिए काफ़ी होगा, लेकिन फिलहाल इतना काफ़ी है मेरे हिसाब से। वैदिक सिविलाइजेशन हमने वही कह रहा हूँ कि देखिए वैदिक सिविलाइजेशन कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है और ये कौन लोग थे ये पता चला। दूसरा ये है, ये भी पता चला हमें कि इसमें चार इंपॉर्टेंट बुक रहा है, ऋग्वेद या सामवेद और यजुर्वेद और अथर्ववेद। इसमें हमें अलग अलग चीज़ों के बारे में पता चलता है। तो ये बेसिकली अगर हम बात करें तो यहाँ तक ये पार्ट फर्स्ट था, मतलब एंशिएंट हिस्ट्री के हिसाब से ये पार्ट फर्स्ट हो गया।
और ये इतना काफ़ी होगा। आप इसमें फोकस ये करिएगा, एक तो ये कॉन्सेप्ट के तौर पे आपको ये इन शॉर्ट आइडिया मिल गया, हालांकि डिटेल के लिए तो आप कितना भी पढ़ लेंगे तो भी कम ही होगा, लेकिन इन सब में इंपॉर्टेंट आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी होगा। हालांकि एमसीक्यू प्रैक्टिस जो आपको करा दिया जाएगा, घबराइएगा नहीं। अब इसके बाद नेक्स्ट बात करें तो हम मेडिवल से, सॉरी एंशिएंट हिस्ट्री में जो है अप टू 600 बीसी तक पढ़ चुके हैं। अब 600 बीसी से आगे हम देखेंगे अगले लेक्चर में। आज के लिए तो नहीं, इससे रिलेटेड कोई भी डाउट्स क्वेरी होता है कमेंट कीजिएगा, और फीडबैक के तौर पे कोई चीज़ हो तो आप सजेस्ट कर सकते हैं। Thank you.